आज हम लोग एक महत्वपो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, अगर हम बात करें तो केश्वानन भरती बनाम केरा राज यह टॉपिक आपकी किस स्रीज में आता है, तो आप लोग को यह पतावना ची काफी इन्पोस्टेंट है इसके पहले हम लोगों ने पढ़ लिया था 26 संग्दान संसोता रहे हैं, उसमें एक चीज देखा था, कि इससे राजाओं के जो प्रिवी पर्स थे, उसको समाप्त कर दिया था और अब जो अगला हम लोग बने जा रहे हैं, वो केश्वान भारती बनां केरल राजी का वाद था, यह वाद 1973 में होती चर्चित रहा, और अगर इसके बारे में बात करें, उसमें काची पीट, संखराचार, शंपत्तिक अदिकार, 24 संग्दान संसोता से लेकर 26 तक इन सभ आपका एक सौट नोर्स मी बनकर तयार हो जाए, इसमें इस प्रकार के संसोधन ने बिधी मानिता प्रदान की गई, गोलक नाद बना पंजाब राज के निड़र को यहाँ पर निरस्त कर दिया गया, आई यह देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़े की गई, क्या निरस्त की इहां पर सबस़त पहली बाती है इसमें संसोधन 24 और 25 इन दोनों को चनोकि देगई, और नियालय ने 24 और 25 संसोधन की जो मानिता दी और यह माना कि संसत संदान के किसी भाग में संसोधन कर सकती है जी हाँ, किसी भी भाग में संसोधन कर सकती है, अतर ये मूल अधिकारों में संसोधन करके, उसमें कटवती कर सकती है। उसमें कटोती कर सकती है, यह सवाल पूछा जाता है कि सुप्रीम कोट के किस नेड़े के बाद या किस नेड़े में कहा गया कि संसत मूलादिकर में संसोधन करकर उसमें कटोती कर सकती है, लेकिन संसत सभिधान की बनियादी धाचे के साथ कोई छेरचा नहीं कर सकती है, संसो इससे किसी प्रकार का कोई भी छेर्चा नहीं किया जा सकता यहाँ बात यहाँ पर कहा गया जो काफी इंपॉर्टन था ठीक अब यहाँ पर एक सवाल आता है आप सभी के मन में आता है कि जब इसमें इस के सौनन भारती में यह कह दिया गया कि मूल समिधान का जो धाचा है जो उसका मुख्य कह सकते हैं कि प्राण है उसमें किसी प्रकार का संसोधन नहीं कह सकता मतलब ऐसा संसोधन करिए इससे कोई प्रभावी ना लेकिन यहाँ पर धाचे की अधाणना का कोई तथ्य नहीं रहा इसलिए नियाले ने समझ से ओपर इसकी ब्याख्या करेगा ध्यान दीजेगा यहाँ पर कहा गया कि पहली बार सुप्रीम कोट ने समिधान के करना करेगी मतलब बात साथ कि पहली बार सुप्रीम कोट ने उचतम न्याले ने समय समय पर इसकी ब्याख्या करेगा मतलब सुप्रीम क्योट केमसार समिधान के बुनियादी धाचे के आधार्णा का कोई तत्थ नहीं है कि यह इतना है यह बुनियादी धाचा है जी नहीं एह नियालै कि नई प्रदा विलोगन के सक्टि को स्पित कर रहा था मनल जो डिस्शी रिव था वो उसको कम कर रहा था चोटा कर रहा था इस या भाग को भिख था अिस भाग फोई इस सुक्रीम कवर्यton किया इस हटा दिया ठिक को यहाँ पर समीध को क्या किया उसे असे बतानी घोशित कर दिया तथा नऐ 15 भी लोकर की समिधान का बुनियादी धाचा मतलब सुप्रीम कोट ने माना कि जुदिस्ट्री रिब्व्यू समिधान का बुनियादी धाचा है आगे चलकर सुप्रीम कोट ने बणिदी धाचे की ओधायजणा को और अधिकक सपस्ट किया मनें सुप्रीम कोट ने क्या किया कि जो बणिदी धाचा है कि और स्थक्ष करने का प्लाश हैं और उसके लिए कुछ उसके धाचे के अंतरगत रखा लिए अगर आप कॉपी कलम लेकर बेठे हों उस धाचा के बारे में लेख सकते एक था लोगतंत्रिक गड़राज इसमें अगर एक देखें तो पहला अमनों को मिलता है कि इसमें क्या था कि एक लोगतंत्रिक गड़राज मैंने लोगतंत्रिक गड़राज यह शमिधान का मूल ढचा मानागे अब आपके मन में आएगा कि यह है तो हमें हमारी देशका में हमारी पर्षम्वना में देखने को मिल गया तो यहां भी मिल गया कुनसी बड़ी बात है आपकी मन में तॉया होगा इए चली और देश की जो संप्रभूता है देश की जो अखंडता है उसे भी किसी प्रकार से नहीं तोला जा शकता है मतलब यहाँ पर जो देश की संप्रभूता था उसके विसाथ उसको भी यह माना गया कि यह समिधान की मूल धाचा संसदी सासन विवस्था परिसंगी धाचा सक्तियों का प्रिथक करन बने यह नहीं है कि जैसे जो केंद्र राज के सक्ति था उसमें किसी प्रकार का नया कोई ऐसा अमेंडमेंड होता है मूल अधिकार हुआ यह मूल धाचा माना गया है पंथ निरिपेचता हाँ आपके कमेंड भी पढ़ रहे हैं आप लुक वीडियो को शेयर कर दिए अगर निस्पच वा पादर्सी चुनाओ देश के अंदर निस्पच और पादर्सी चुनाओ नियाइक पोंड़ा उलोकन इसक नियाइपालिका है वह स्वधंद्र हो है कि श्रविधान की सर्वोचता मारे देश में सर्वोचता श्रमिधान के देश की एकता अखंडता देश की एकता अखंडता कालेण करी राजी की ओधायना बेक्तिगत सुतंता वा गरिमा विधी का सासन मूलदिका वा नीत निरिशक तत्तों के बीद सामंजश वा शंतुलन बनाया रखना मने मूलदिका मने भागती न भाग्चार के बीद सामंजश अस्ताविद करना और शम्ता का सिध्धान और शम्ता का सिध्धान इसके साथ साथ शमिधान में संसोधन करने की संसत की सिमित सकता है मतलब समिधान में जो संसोधन करने की सकती अभी तक असिमित थी ये कहा गया कि मुला दिकार में संसोधन किया जा सकता है लेकिन उसको क्या गया गया सिमित किया गया और साथ ही साथ नियाय तक प्रभावी पहुँच और अनुचेद कुछ ऐसे अनुचेद थे जिसमें सुप्रीम कोड की सक्ति को बढ़ाएगा अगर हम बात करें तो कुछ अनुचेद इस प्रकार से अगर आप लिखना चाहे तो निख ली जाएगा अनुचेद 32, 136, 140, 142 इसमें सुप्रीम कोड को कुछ सक्तिया दे गए लेकिन साथ हाई कोड को भी कुछ जगा सक्तिया दे गए अगर हाई कोड की बात करें तो उसे 226 और 27 मैं सक्तिया दे दे गए एक बहुती महत्तपूल पस्मा है मैं चाहूंगा कि आप इसे जरूर जान कि केश्वानन्द भारती वाद में कुल कितने न्याधीस थे एक सवधानिक पीट था उस सवधानिक पीट में कुल 13 न्याधीस थे कितने थे 13 न्याधीसों की एक सवधानिक पीट थे उन्होंने जो अपना नेड़े दिया था यह जो जज्जिमेंट दिया था इस नेड़े तो आप लोग जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं कमेंट करके बताएं, कि क्या यहां तक चीज़े आपको समझ में आगे नहीं आई हैं, तो वीडियो को दुबारा देखेगा, तिबारा देखेगा, तब तक देखेगा, जब तक कि आपके एक कॉंसर्ट पूरी महत्वण हैं, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग इसे पढ़ेंगे, जानेंगे, क्या-क्या चीज़े परिच्छा के लिए महत्वण हैं, उन पर भी चर्चा परिचर्चा करें, इसके बात से सुरू होगा आपका, बलिश्वा समिदान संसोधन, अगर हम बात करें, तो जो बलिश्वा समिदान संसोधन था, वो आपके लिए सबसे आदा महत्वण था, क्यों महत्वण था, जरा कमेंट सेक्शन में जाएं, क्योंकि बलिश्वा समिदान संसोधन को मीनी कंसिटूशन कहा जाता है, क्या कहा जाता है, मीनी कंसिटूशन कहा जाता है, लगु प्रबाद करें अगर मुला दिकार से जोडता तो अनुछे 368 में खंड 4 और 5 इस प्रकार किये गें संसोधन को किसी भी न्याले में प्रस्नगत नहीं क्या रहता मने जो स्रमिधान के अनुशे 368 खंड चार और खंड पांच में दो खंड जोड़े गए इस प्रकार किये गए संसोधन को किसी भी नियाले बिचनोती नहीं दिया सकते हैं मतलब इसमें आडिकिल 31 सी का विस्तार क्या है मतलब यहां पर अगर हम बात करें तो अनुशे 31 का यहां पर बढ़ाएंगे विस्तार किया मने यदि संसत सभी नीति निसे तत्तों कि उद्देश को प्राप्त करने के लिए अगर कोई अधिनियम पारित करती है ता इस अधिनियम में अनुछे देगर मूलदिगारों का हरन होता है इस आधार पर यह अधिनियम भी वैधानिक होगा तो यहां पर हमने देखा कि मूलदिगार से जोड़कर चीज़ों को अंबलगों ने यहां पर देख लिया अब अगर जरा बताएं किसी की मन में कोई प्रस्ण हो कोई समस्या हो कोई सवाल हो तो जरूर को सकता है अब एक छोटा स्टॉपिक आता है मिनरवा मिल्स बनाम भारस मिनरवा मिल्स बनाम भारस आईए इसको भी हम लोग देख लेते हैं अपने वीडियो को शेयर कर दीजेगा जितने भी साथी वीडियो को देख रहे हैं इसमें नेडे के द्वारा यह नेधार अच्छा करने के जिम्मेदार है वो न्याले की है और न्याले इस आधहार पर किसी भी संसोधन का पुन्डा अलोकन कर सकता है कि किसी भी विवस्था की गए थी उस विवस्था को यहाँ पर समाप किया गया मतलब खंड चार वह पाज जो 368 में जोड़े गया था यहाँ पर बलिश्वे सविदान संसोधन को चुनोती दे दे गया और 31 सी जो था उसे भी क्या क्या गया अब आज समयधानिक वोसी कर दिया गया अब आज समयधानिक यहाँ पर गोशीत कर दिया तब बताएं कि कितने ऐसे लोग थे जिनको यह पूरा समझ में आदे सभी लोग फटाफट कमेंट सेक्शन जाएं और कमेंट करके बता हैं यहाँ पर हम लोगों ने जो मूल अदिकार था उस मूल अदिकार से जुड़े वह तथ्य को पढ़ लिया अब इससे यह चीज़े असपस्ट हो गई और खिलियर हो गई अब आप लोग को क्या क्या ची कर दीजेगा इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे चिसके बाद प्रसान नहीं हो ना इसके बाद हम लोग क्या करेंगे एक छोटा से वीडियो लेक्च्छा लाएंगे उसमें यह देखेंगे कि कौन-कौन मूल अदिकार और नीत इंदिरसक्त में क्या आतार है क्योंकि इ इसके प्रमुख अनुशेत उसकी आपको वीडियो मिल जाएगी नागरीकूर विदेशियों को प्राप्त कुछ मोल अदिकार इस पर हम लोग वन्हों चर्चा कर लिया था जैसे अनुशेत 15 के वल भारतियों को है यह केवल नागरीकों को मोल अदिकार वह भारती नागरीक आगे हम लोग देखते हैं कुछ और अंशेद है ऐसे इस अंशेद के बारे हम लोगों ने पढ़ लिया है फिर भी आप चर्चा आप से कर ले रहे हैं अंशेद 16 केवल भारतियों के लिए है 20 अपराधों के लिए दोसित के समझ में सरच्ण ये दोनों के लिए है अंशेद 19 केवल भारतियों के लिए है विचार, व्यक्ति, सांध्री, पुर्ण, समेलन, निर्वाद रुप से विचलन करना और अंशेद 19 प्राने दही सुतनता क अधिकार सरुचान ये भारतीयों को भी है विदीश्यों को भी ए 9,9 अल्फसक्डियों को सिछिखा संसक्रिति तरीका यह खेवल भारतीयों को नों 1822 इसे मामलों ने पास शुरचित नोटप को रखनें इसके बाद एक आता है अनुछेद 31 क्या है वैसे मैं इसके बाए में चार्चा कर लिए था कि अनुछेद 31 क्या है आईए एक बार फिर से हम लोग यह देख लेते हैं कि अनुछेद 31 क्या है इसी के साथ आज के सिरी समातोंगी हम लोग पढ़ेंगे राज के निर्टिन दिर्शक सताम उन्चेद 31 क्या है भारतिश सम्मिधान का उन्चेद 31 शंपत्तिका मूल अधिकार प्रदान करता है परन्तु चलुष्टे सम्मिधान समसोधान अधिनियम 177 से 31 को निर्शित कर दि अधिकार के स्रीने से हटा कर अभी से भरतिश सम्मिधान का उन्चेद 300 का भाद 12 में रखा गया जहां पर संपत्तिकार है और यह एक प्रकार का वैधनिक अधिकार होगी इस प्रकार आज मूला दिकार के स्रीज यहां पर समाप्तुति है और टेलीग्राम पर आप सभी लो अर्लिंग क्लास मोर समदोंगर कोई जानकर इचीद इलनी भी दुर्गेश की आफिस का नुमबर है यहां पर आप वाट्सेप करके कॉल करके जानकर इले सकते हैं यह सभी क्लास जनपर जोनपूर से संचलित की जा रही थी इसके बाद हम लोग जो अगली टॉपिक पढ़ अधिकार और निशक तर्ट में क्या अंतर है इन दोनों के बारे में चर्चा और पर चर्चा करेंगे तब तक के लिए आप से भी का बहुत बहुत धन्यवाद बेस्ट आफ लग मिलते हैं अगले लिए लाक्चार वाड़ क्या आप भी सरकारी शिक्षक बनने की तयारी कर रहे हैं? क्या आप भी अब की बार टेट पार करने की तयारी कर रहे हैं? चाहे कोई भी हो परिक्षा, अब टेट, सी टेट, रीट, एमपी टेट, आदी, सभी राजयों की परिक्षा की सिलिबस के आधार पर हम आपके हैं सारे विशियों की महत्वपूर्ण नोट्स, स्टेट, NCRT और प्रीविस एयर के पेपर के आधार पर डिजाइन किये गए हैं ताकि इस बार आपका सरकारी शिक्षक या शिक्षका बनने का सपना साखकार हो जाए. अब की बार टेट पार, सूपर टेट, के विएस और रीट मेंज एक्जाम के नोट्स भी उपलब्ध हैं. ओनलाइन क्लासेज में प्राक्टिस शीट्स, मॉडल पेपर, ओनलाइन लाइव और रिकॉर्ड़ेट सेशन और पीडिएफ नोट्स भी अवैलेबल हैं. अधिक जानकारी के लिए कॉल करें, 63063-44367, 73551-79012 या 73988-83002 पर, एड्रिस जॉनपुर, यूपी.